Everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains। मैं हूं शिप्रा तिवारी और यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराया जाता है मेरे बच्चों, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सकें। सो आज की कहानी जो मुझे सुनानी, आप सुनेंगे शिप्रा मैम की ज़बानी। आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी चीज़, क्योंकि आज हम शुरू करने वाले हैं endocrine system की पहली ग्लैंड के बारे में, which is the hypothalamus and the pituitary gland. ठीक है, आज हम पढ़ेंगे एक बाप के बारे में और एक दादाजी के बारे में। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे कि कैसे एक ही बाप दो बच्चों के बीच में बहुत भेदभाव कर सकता है। आज हम पढ़ेंगे कि कैसे एक, एक जो बाप होता है वो एक बच्चे से बहुत काम करवा सकता है अगर वो सौतेला है, और कोई सगा है तो उससे कम काम करवाता है। आइए देखते हैं। ठीक है, so we are going to talk about the pituitary gland and the hypothalamus. Pituitary gland क्या है, कहाँ पर होती है, पोजीशन क्या है, कैसे बनती है, इसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे। और हम बात करेंगे hypothalamus के बारे में, hypothalamus कैसे pituitary को रेगुलेट करती है। आज के लेक्चर में ये डिस्कशन है हमारा। आइए, सो लेट्स स्टार्ट मेरे बच्चों। देखिए, हाइप कल लास्ट क्लास में भी मैं अपन लोगों ने ये डिस्कस किया था ना। लास्ट क्लास में मैंने आपको एक ऐसा hypothalamus बना के दिखाया था, फिर मैंने बोला कि इससे एक डंडा बाहर निकलता है, है ना। ओके ठीक है, ये पढ़ाया था मैंने आपको। इस डंडे के दो लोब होते हैं, एक है एंटीरियर लोब, ये पढ़ा दिया था मैंने, और एक होता है पोस्टीरियर लोब, ये पढ़ा दिया था मैंने। इसको लेबल कर लें हम लोग। आइए देखते हैं क्या है। सो, ये जो दिखाई दे रहा है floor of third ventricle. Third ventricle क्या होता है? You have to take the lecture of the brain, otherwise समझ में नहीं आएगा। उसमें मैंने बहुत बार समझाया, पढ़ो जाके उसको, ठीक है। ये क्या है बच्चों? hypothalamus बहुत सारे हार्मोन्स निकालता है विच रेगुलेट्स द pituitary, ठीक है। ये है hypothalamus. ये जो स्टाक आपको दिखाई दे रहा है, ये जो डंडा आपको दिखाई दे रहा है, ये है मेरे बच्चों इनफंडिब्यूलम। क्या है ये बच्चों मेरे? इनफंडिब्यूलम। और इनफंडिब्यूलम से लटकी हुई होती है आपकी Pituitary Gland, ठीक है। अब अगर कोई आदमी इधर की ओर देख रहा है, ठीक है, अगर इधर की ओर हम देख रहे हैं तो ऐसा hypothalamus एक डंडा और ऐसे pituitary लटकी है, तो जो आगे दिख रहा है वो क्या है? एंटीरियर pituitary, और जो पीछे दिख रहा है वो है पोस्टीरियर pituitary, ठीक है। स्ट्रक्चरली ध्यान से देखो, ठीक है, स्ट्रक्चरली या एनाटॉमिकली लिखूं क्या, यहाँ पे लिखती हूँ, Pituitary gland के बारे में अगर हम बात करें, ठीक है, ध्यान से देखना मेरे बच्चों, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। देखो, अगर तुम, मेरी गारंटी है, अगर तुम लेक्चर को ध्यान से लगा के देख लोगे, दुनिया में किसी की ताकत नहीं है कि तुम्हें ग्लैंड का एक भी क्वेश्चन गलत हो जाए तुम्हारा। और ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है बच्चों, छोटा सा नन्हा सा मुन्ना सा प्यारा सा चैप्टर है, बट इससे क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं। ठीक है, आइए देखते हैं स्ट्रक्चरली एंड फंक्शनली। देखिए, स्ट्रक्चरली Pituitary के दो पार्ट होते हैं। ठीक है, स्ट्रक्चरली Pituitary के दो भाग हैं। ठीक है, स्ट्रक्चरली Pituitary के बच्चों दो भाग होते हैं, एक है anterior pituitary, anterior pituitary and posterior pituitary. ठीक है, डन हो गई। एंटीरियर Pituitary को हम लोग एडिनोहाइपोफाइसिस भी कह सकते हैं, एडिनोहाइपोफाइसिस। एंड पोस्टीरियर Pituitary को मेरे बच्चों हम न्यूरोहाइपोफाइसिस भी कह सकते हैं। ये सब क्या है मैं आपको बताती हूँ। पोस्टीरियर Pituitary को हम न्यूरोहाइपोफाइसिस भी कह सकते हैं। डन। अब आप, आप आइए फंक्शनली, ठीक है। नाउ फंक्शनली, फंक्शनली जो Pituitary होती है वो तीन भागों में डिवाइड होती है फंक्शनली, ठीक। एंटीरियर Pituitary या ठीक है, या इसको ऐसे लिख सकते हैं pars distalis, pars intermedia and pars nervosa. ये सब क्या है मैडम, ये सब क्या क्या आप बोले जा रही हो, जरा हमें बताओ तो। आइए, ये जो मैंने लिखा है इसकी बारे में बात करते हैं। टिंग टिंग टिंग, हाँ तुम लोग, मैं टिंग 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 करती हूँ तो तुम लोग मुझे बोलते हो क्या करती मैम। ठीक है, देखो सब लोग देखेगा मेरी बात। ये जो पार्ट दिखाई दे रहा है, ऐसे नहीं देखते हैं, ये जो पार्ट आपको दिखाई दे रहा है it is the adenohypophysis, adenohypophysis, ठीक है, इसको हम एंटीरियर Pituitary भी कहते हैं। This is the neurohypophysis. ये हाइपोफाइसिस काय को बोल रहे हैं हम, क्योंकि ये hypothalamus से जुड़ी हुई है ना अल्टीमेटली Pituitary Gland. अब समझो, इन Pituitary का ये एंटीरियर लोब है, ये एंटीरियर लोब है, पोस्टीरियर लोब है। पर अब आपको मेरी बात ध्यान से समझना है, क्या बोल रही हूं मैं। एडिनोहाइपोफाइसिस के अंदर, एडिनोहाइपोफाइसिस के अंदर, ठीक है, दो फंक्शनल यूनिट्स हैं, दो फंक्शनल यूनिट है या दो फंक्शनल लोब्स हैं। इसको ऐसे बनाएं क्या, ओके, ठीक, दो फंक्शनल लोब्स हैं, ठीक, बना ले, ये दो फंक्शनल लोब्स बनाए मैंने और एक फंक्शनल लोब बनाया मैंने ये, ठीक, समझ आ रहा है आपको? Pituitary के स्ट्रक्चरली दो लोब हैं, ठीक है, स्ट्रक्चरली दो भागों में pituitary डिवाइड है, एंटीरियर pituitary, पोस्टीरियर pituitary. पर फंक्शनली इनके अंदर तीन और लोब्स हैं, मतलब दो पिट्यूट, दो भाग ऑफ pituitary के अंदर तीन फंक्शनल लोब्स होते हैं, ठीक है। क्या है ये, अब आपके देखिए ध्यान से देखो। जब आप छोटा, जैसे कि यहाँ पर मैं आपको थ्योरी भी लेके आई हूँ तो I hope कि आपको दिखेगा ये। ओके, एनाटॉमिकली जो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ना ये चीज, एनाटॉमिकली, एनाटॉमिकली मतलब स्ट्रक्चरली, ठीक है। स्ट्रक्चरली pituitary के दो ही भाग हैं, आगे वाला और पीछे वाला, ठीक है, आगे वाला और पीछे वाला, डन। पर अगर मैं बात करूं फंक्शनली मेरे बच्चों, फंक्शनली, फंक्शनली तो फंक्शनली इन दोनों pituitary के अंदर तीन लोब्स होते हैं, समझ में आ गई बात। तो स्ट्रक्चरली pituitary दो ही भाग में बनी है, पर फंक्शनली इनके अंदर तीन लोब्स होते हैं, ठीक है, जो कि हार्मोन्स निकालते हैं। आइए <clears throat> इसके लिए थोड़ा सा आपको फ्लैशबैक में जाना पड़ेगा। जब आप छोटा बच्चा था, बड़ी शरारत करता था, अब मैं बड़ा हो गया हूं तो नहीं शरारत करता हूं। जब आप छोटा बच्चा था तो आपके pituitary के तीन लोब थे, समझ में आ गई बात। जब आप छोटा बच्चा था मेरे लल्ला, तब आपकी pituitary के अंदर तीन लोब्स हुआ करते थे, ठीक है। ये हो गया इंटीरियर लोब, एल लिख दूं, ये हो गया मिडिल लोब और ये हो गया पोस्टीरियर लोब। समय के साथ ये जो मिडिल लोब की सेल्स हैं वो किससे जाकर चिपक गई, एंटीरियर लोब से चिपक गई। समझ में आई? सो, जब आप छोटा बच्चा था, बड़ी शरारत करता था नहीं और छोटा था, ठीक, तब तो भय भय करता था बस, ठीक। तो एम्ब्रियोनिक स्टेज में ही, भय भय भी नहीं करता था, एम्ब्रियोनिक स्टेज में ही ये जो मिडिल लोब होता है ये एंटीरियर लोब से जाकर चिपक जाता है और जो मिडिल लोब होता है वो एंटीरियर लोब के अंदर आ जाता है, ठीक है। इसका मतलब ये कि एंटीरियर pituitary के अंदर ही मिडिल पार्ट ऑफ pituitary पाया जाता है। एंटीरियर pituitary के अंदर ही एंटीरियर pituitary का लोब भी और मिडिल pituitary का लोब भी पाया जाता है, क्योंकि एम्ब्रियोनिक स्टेज में हम लोगों ने मिडिल pituitary को एंटीरियर pituitary ने खींच लिया, या मिडिल pituitary बोले मुझे बहुत डर लग रहा है पीछे वाले से, प्लीज मुझे चिपका लो, ठीक है। अब एंटीरियर pituitary के अंदर फंक्शनली दो लोब्स आ गए मेरे बच्चों, एक है एंटीरियर लोब एक है एंटीरियर लोब, ठीक है, एक है मिडिल लोब, मिडिल लोब, और पीछे वाली पोस्टीरियर Pituitary में तो ऑब्वियसली पोस्टीरियर लोब है, ठीक है। अब इन लोब के ना नाम है, इन लोब्स के नाम है, ऐसे ही थोड़ी एंटीरियर लोब पोस्टीरियर लोब ये सब कह दोगे, ठीक है। आओ बच्चों देखते हैं थोड़ी सी बात। एंटीरियर लोब को बच्चों, एंटीरियर लोब को मेरे बच्चों हम कहते हैं पार्स डिस्टैलिस। क्या कहते हैं हम लोग इसे? पार्स डिस्टैलिस। मिडिल लोब को हम कहते हैं, मिडिल लोब को हम कहते हैं पार्स इंटरमीडिया। देखो जिसको मेरी हैंडराइटिंग नहीं समझ में आ रही है ना, उसको मैं बोल तो रही हूं ना। पोस्टीरियर लोब को हम कहते हैं पार्स नर्वोसा। ठीक है, कुछ समझ आया? ये नर्वोसा क्यों कहते हैं? क्योंकि ये न्यूरॉन से रेगुलेटेड होता है। कैसे होता है पढ़ेंगे। क्या समझे, क्या समझे अभी तक मेरे बच्चे लोग? hypothalamus से एक डंडा है जिसे हम इन्फंडिबुलम कहते हैं, जिसे Pituitary Gland लटकी हुई रहती है। Pituitary Gland के दो भाग होते हैं, anterior pituitary, posterior pituitary. Anterior pituitary को एडिनोहाइपोफाइसिस कह सकते हैं, पोस्टीरियर Pituitary को न्यूरोहाइपोफाइसिस कहते हैं, क्योंकि न्यूरोहाइपोफाइसिस का मतलब होता है कि ये वाला पार्ट न्यूरॉन से रेगुलेट होता है। एंटीरियर Pituitary मतलब एडिनोहाइपोफाइसिस के फंक्शनली स्ट्रक्चरली दो भाग हैं, पर फंक्शनली Pituitary के कितने भाग हो गए? तीन, क्योंकि फंक्शनली हमारे पास तीन लोब हैं जो कि अलग अलग फंक्शन करते हैं, हार्मोन निकालते हैं। फंक्शनली एक लोब का नाम है anterior lobe, middle lobe and posterior lobe, ठीक है। एक्चुअली जो मिडिल लोब है वो एंटीरियर Pituitary के अंदर ही आ जाता है, क्योंकि एम्ब्रियोनिक स्टेज में जो मिडिल लोब है वो एंटीरियर लोब से जाकर चिपक जाता है, इसलिए उसका भी लोब और एंटीरियर Pituitary का भी लोब दोनों एक साथ हो जाते हैं, ठीक है, ओके। और एंटीरियर लोब को कहते हैं पार्स डिस्टेलिस, मिडिल लोब को कहते हैं पार्स इंटरमीडिया, और पोस्टीरियर लोब को मेरे बच्चों क्या कहते हैं? पार्स नर्वोसा। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई, पोस्टीरियर Pituitary, एंटीरियर Pituitary, फलाना ढिमाका, ठीक। आइए अब एक माँ बाप के दो बच्चे हैं, ठीक। देखो जीवन में ना <laughs> सौतेलापन तो सबको अखरता है, तो भैया ये तो Pituitary है। अब बाप कौन है Pituitary का भैया? hypothalamus. hypothalamus बाप है। अब इस बाप के दो बच्चे, एक एंटीरियर Pituitary और एक पोस्टीरियर Pituitary. जो सौतेला बच्चा होता है उसके ऊपर ज्यादा बोझ भी होता है ना, तो उसको दे तो दिया मिडिल लोब, जा तो मिडिल लोब को भी अपने पास रख ले।
आराम की जिंदगी कौन जी रहा है? न्यूरोहाइपोफाइसिस, पोस्टीरियर लोब। तो एक बाप के दो बच्चे, जिसमें एक है इंटीरियर लोब, एक है पोस्टीरियर लोब, एक है सौतेला, एक है सगा। सौतेला के साथ तो आदमी सौतेला ही जो है व्यवहार करेगा, पर अंत में जाकर ये विजय दीनानाथ चौहान है कि दीनानाथ कितना भी रगड़े, भले सौतेला बेटा क्यों ना हो विजय दीनानाथ चौहान, पर अल्टीमेटली विजय दीनानाथ चौहान ही जाके कालिया का कत्ल करेंगे। वाह क्या स्टोरी बनाई मैंने, ठीक है, वो बात की बात है, कैसे ये हीरो बनेगा आखिरी में। आइए देखिए क्या होता है, आ, समझाती हूँ मैं। डेवलपमेंट ऑफ pituitary के बारे में थोड़ा सा बात कर ले रहे हैं। हालांकि I am not here to make the perfect diagram, but मैं आपको समझाने की कोशिश करती हूँ। डेवलपमेंट ऑफ pituitary, ठीक है, pituitary का डेवलपमेंट कैसे होता है, ठीक है। आइए देखिए मेरे बच्चों, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, एक छोटा सा चुन्नू सा ब्रेन बना लेते हैं, ठीक ठीक। यहां पर एक ब्रेन की आंख है, मतलब एक आदमी है, ठीक है। अब समझो मेरी बात को, होता क्या है, होता क्या है कि ये है hypothalamus, this is the hypothalamus, लिख दो यहाँ पे hypothalamus, ठीक है। मैं समझाने की कोशिश कर रही हूँ, एग्जैक्टली ऐसा कोई डायग्राम होता नहीं, but I am trying to do so, ठीक है। अब सब लोग मेरी बात को समझेगा नहीं तो फिर काम गड़बड़ हो जाएगा, फिर मुझे मत बोलना मैम आपने बताया नहीं, मैम प्लीज बता देती है हमें। थोड़ा सा और हो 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 थोड़ा सा और अच्छा बनाने की कोशिश करती हूँ मेरे बच्चों के लिए। चलो देखो आप, ये सही है, ठीक है। अब देखो hypothalamus, hypothalamus का ये टिश्यू नीचे आता जाता, नीचे आता जाता, नीचे आता जाता, नीचे आता जाता, और hypothalamus का ये टिश्यू नीचे आता जाता और ये पोस्टीरियर लोब बना लेता है, ठीक। hypothalamus के टिश्यू से ही आपके pituitary का पोस्टीरियर लोब डेवलप होता है मेरे बच्चों। आ गई बात समझ में? hypothalamus से ही आपके pituitary का पोस्टीरियर लोब डेवलप होता है। ये हो गया पोस्टीरियर लोब ऑफ pituitary, जिसको हम क्या कहते हैं, पार्स नर्वोसा, न्यूरोहाइपोफाइसिस, pituitary, ठीक है। तो आपने क्या देखा कि hypothalamus के टिश्यू से ही डेवलप होती है पोस्टीरियर pituitary. तो माँ बाप के, के सगी संतान कौन होगी भाई, क्योंकि माँ बाप के ही टिश्यू से डेवलप हो रहा है। अब यहां पर ध्यान से समझना, यहां पर थोड़ा सा आंख और पीछे बनाऊंगी। यहां देखो ये आंख है, ठीक है। यहां पर, यहां पर नाक के ऐसे नाक होगी नीचे, सपोज that यहां पर ऐसे नाक बना लेते हैं, ठीक है।
ठीक, ये आंख हो गई, ये नाक हो गई। यहाँ पर एक मेम्ब्रेन होती है, ठीक है, यहाँ पर एक मेम्ब्रेन होती है, समझ रहे हो ना बात को। इस मेम्ब्रेन को मेरे बच्चों नेजो, याद नहीं करना है, बस मैं आपको समझा रही हूँ। इस मेम्ब्रेन को हम कहते हैं नेजोफेरेंजियल मेम्ब्रेन, ठीक। अब ध्यान से समझते जाना, ये मेम्ब्रेन एक पाउच के फॉर्म में ऐसे बाहर आने लगती है और ऐसे ऊपर की ओर जाने लगती है। It is like that only, ठीक, ऐसे देखो, ऐसे, ओके। ये मेम्ब्रेन ऐसे पाउच के फॉर्म में ऊपर जाने लगती है, ठीक है। एंड यहाँ पे थोड़ा सा इसको मिटा देती हूँ, ठीक, ठीक है। आई थिंक मुझे ब्रेन और थोड़ा बड़ा बना लेती तो और मज़ेदार हो जाता, क्यों? इसको अपन थोड़ा सा और अच्छा बनाते हैं जिससे मेरे बच्चों को एकदम और क्लियर हो जाए। टिंग टिंग टिंग, ओके। ध्यान से देखना, बहुत कोशिश कर रही हूँ मैं इससे समझाने की, ठीक। आओ आओ प्यारे, जोर से बोलो आओ, ये क्या हुआ? जोर से बोलो जय माता दी, जय माता दी। आओ बच्चों, ये बन गई, ओके डन हो गया। और थोड़ा सा और मुझे मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा क्योंकि गड्ढा मुझे सही दिख नहीं रहा है। एक्चुअली ऐसा नहीं होता है, बट I am trying कि तुम लोगों को मैं अच्छे से समझा पाऊँ, है ना, मज़ा आए थोड़ा सा तुम लोगों को, ताकि तुम Biology को और इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ सको मेरे बच्चों, ठीक। आओ, क्या देखा तुमने? ये नाक है, ये आंख है, वो छोड़ो। ऐसे ऊपर साइड की ओर एक नेजोफेरेंजियल मेम्ब्रेन होती है, ठीक। ये नेजोफेरेंजियल मेम्ब्रेन में एलिवेशन होता है और ये पाउच के रूप में बाहर निकलती है। इस पाउच को मैं कहती हूं Rathke's pouch, Rathke's, Rathke's pouch, ठीक। रैथकेस पाउच ऊपर जाकर अटैच हो जाता है आपके पोस्टीरियर लोब में। बाद में चलकर इसी को हम क्या कह देते हैं, एंटीरियर Pituitary, एंटीरियर Pituitary. बाद में इसी को हमने एंटीरियर Pituitary कह दिया, ठीक। अब आप देख रहे हो ये हो गया एंटीरियर, ये हो गया पोस्टीरियर। एक बनी है hypothalamus के टिश्यू से, तो उससे ज्यादा काम नहीं करवाएगा क्योंकि उसका सेल्फ टिश्यू है। एक बनी है नेजोफेरेंजियल मेम्ब्रेन से, तो इससे ज्यादा काम करवाएंगे क्योंकि ये बाहर से आ रहा है। और ये जिस गड्ढे में फंसी हुई है, ये पूरा आपका मान लो स्कल है, दिस इज द स्कल है ना, ये स्कल है। तो स्कल का ये जो गड्ढा आपको दिखाई दे रहा है, ये जो पूरी बोन है ना floor, this is the sphenoid bone बच्चों, ये जो पूरी फ्लोर की बोन है this is the sphenoid bone. ये कौन सी बोन है मेरे बच्चों? स्फीनॉइड बोन है। और स्फीनॉइड बोन में जो गड्ढा आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे जगह नहीं है तो मैं नहीं लिख पाऊंगी, स्फीनॉइड बोन में जो गड्ढा ये आपको दिखाई दे रहा है ना, ये, इसे हम कहते हैं सेला टर्शिका, सेला, इसे हम कहते हैं सेला टर्शिका, सेला टर्शिका। कुछ समझ आया? फिर से समझाती हूँ। देखो pituitary लोब, pituitary में दो लोब्स थे, hypothalamus, ठीक, pituitary में दो लोब्स थे। ये इसका सगा बेटा है पोस्टीरियर लोब, ये इसका सौतेला बेटा है एंटीरियर लोब। किसका? hypothalamus. hypothalamus है बाप, ठीक। अब बाप के ही टिश्यू से जो बनेगा वो तो उसका सगा बेटा रहेगा ही, इसे हम कहते हैं पोस्टीरियर लोब ऑफ pituitary. तो जो बाप के टिश्यू से बना उसको क्या दिक्कत है बच्चों, वो तो सगा बेटा हमेशा ही रहेगा ना। अब यहाँ पर एक मेम्ब्रेन होती है नेजोफेरेंजियल मेम्ब्रेन, इस ये ऐसे ऊपर की ओर एलिवेट होकर ऊपर की ओर जाने लगती है, ठीक है। नेजोफेरेंजियल बोन के ही पास होती है और ऊपर जाएगी, स्कल की ओर जाने लगेगी, और ये जाएगी और एक पाउच के रूप में निकलेगी ऊपर की ओर। And this pouch is called as Rathke's pouch, spelling check कर लेना, रेथकेस पाउच बाद में थोड़ा और डेवलप होगा और एंटीरियर pituitary बना लेगा, ठीक है। दोनों जुड़ गए और ये जो जहां पर जुड़े वहां पर एक गड्ढा टाइप का है, एंड दिस गड्ढा is nothing, it is the it is the गड्ढा ऑफ द स्फीनॉइड बोन, ठीक है। एंड दिस गड्ढा को हम कहते हैं सेला टर्शिका, जो कि गड्ढा है स्फीनॉइड बोन का। क्लियर हो गई बात, डेवलपमेंट क्लियर हो गया आपको। आइए अब मैंने कुछ इमेजेस लाई हैं जिससे मैं आपको डेवलपमेंट सिखा सकूं। आइए देखो बच्चों, आओ लुक एट दिस। यहां पर कहीं पर नेजोफेरेंजियल मेम्ब्रेन होनी चाहिए, यहां पर, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है ना, आ, आ, ठीक, ओके नाउ खैर वो छोड़ो मेम्ब्रेन कहाँ पर है, ये देखो, ओके यहाँ ये है नेजोफेरेंजियल, ओके ये नेजोफेरेंजियल आई pituitary बनाई और ये hypothalamus से आ रहा है, एक pituitary ये बना लिया, ठीक है। नेजोफेरेंजियल, ये है नेजोफेरेंजियल मेम्ब्रेन यहाँ पर होगी, ये देखो यहाँ पर नेजो, पीछे है तो दिखा नहीं पा रही थी मैं, यहाँ पर होगी नेजोफेरेंजियल मेम्ब्रेन जो पोस्टीरियर एंटीरियर pituitary बनाएगी, और hypothalamus से क्या आएगा आपका एंटीरियर पोस्टीरियर pituitary. और ये है स्फीनॉइड बोन, फ्लोर दिख रहा है, और ये देखो ये गड्ढा बन रहा है, ठीक, ये देखो ये गड्ढा बन रहा है, एंड दिस गड्ढा is known as sella turcica, ठीक है। ध्यान से देखो, ठीक है, ध्यान से देखो, आ जाओ मेरी बात, ध्यान से देखो। ये है hypothalamus, the brown one is the hypothalamus, ठीक है, hypothalamus. और पीछे वाली pituitary पोस्टीरियर हो गई, ये हो गई एंटीरियर। hypothalamus कौन बनाता है? पोस्टीरियर pituitary. नेजोफेरेंजियल मेम्ब्रेन क्या बनाती है? Anterior pituitary. ये फ्रंट पेज है, आगे की कहानी पढ़े, कोई पंग, फंग, पंगा तो नहीं है इसमें ना, ये कहानी क्लियर हो गई। नाउ लुक एट दिस, लुक एट दिस, ये है यहीं पर, यहाँ पर ये नेजल कैविटी, ये है आपका स्फी सेला टर्शिका वाला कहानी, ठीक, this is the sella turcica, ठीक है, ये स्फेनॉइड बोन में होता है सेला टर्शिका। आइए अब इस इमेज से मैं आपको समझा पाऊंगी कि एक्चुअली Pituitary का डेवलपमेंट होता कैसे है, ठीक है मेरे बच्चों। आ जाओ देखो क्या होता है। इस, इस डायग्राम से आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी कि एक्चुअली Pituitary का डेवलपमेंट हमको कैसे करना है, ठीक है। देखो ये ब्रेन है, ठीक है, ये ब्रेन है, ठीक। अब ये देखो, ये जो येलो वन है ना, ये येलो वन है, ये जाके पोस्टीरियर Pituitary बनाएगा। ब्रेन का floor is the hypothalamus, the yellow one is the hypothalamus. ये इनफंडिबुलर प्रोसेस है, मतलब ये hypothalamus मान लो, hypothalamus जो है वो पाउच के फॉर्म में बन चुका है, ठीक है। ये देखो इसने बना लिया पोस्टीरियर Pituitary, कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या होता है यहाँ पर अगर आप देखो स्टोमोडर्म मतलब जो माउथ वाला एरिया है, ये देखो धीरे धीरे जो आपकी नेजोफेरेंजियल मेम्ब्रेन है वो ऊपर की ओर जा रही है, ये और ऊपर की ओर गई और इसने बनाया रेथकेस पाउच। बाद में ये पाउच जो है मेम्ब्रेन से अलग हो गया, लुक एट दिस, बाद में ये पाउच मेम्ब्रेन से अलग हो गया, ठीक। और ये पाउच जो है इसने और शेप ले लिया और इसने बना लिया एंटीरियर Pituitary. किसके अंदर बनाया बच्चों? एक बोन के अंदर, which is called as depression of the sphenoid bone called as sella turcica. अब अगर मैं देखूं इसे ध्यान से देखो तो येलो वन क्या है बच्चों? The yellow one is the pars nervosa, मतलब पीछे वाली Pituitary. The pink one is the pars distalis जो कि है एंटीरियर Pituitary. और ये जो आपको उसी के अंदर कौन सी होती है? Pars intermedia. बस इतना ही आपको पढ़ना है। तो आपने समझे कि पहले पाउच बनता गया बनता गया, बाद में मेम्ब्रेन से अलग हो गया, बाद में वो स्फिनॉइड बोन ने उसको और घेर लिया। पहले भी स्फिनॉइड बोन ने इसको घेरा नहीं है, बाद में उसको स्फिनॉइड बोन ने घेर लिया और एक परफेक्ट Pituitary ग्लैंड का फॉर्मेशन हुआ। ठीक है बच्चों, आई बात समझ में? ठीक है, देखो ध्यान से। ओके, तो इतनी बात आपको अभी तक क्लियर हो गई ना, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं होना चाहिए अभी तक। आइए देखते हैं तो अभी तक हमने क्या-क्या डिस्कस कर लिया है। हमने डिस्कस कर लिया कि floor of third ventricle is called as hypothalamus मेरे बच्चों। अब ये थर्ड वेंट्रिकल की कहानी क्या है? ये थर्ड वेंट्रिकल की कहानी मैंने आपने नहीं सुनानी है, क्योंकि ऑलरेडी मैं ब्रेन में इतने बार पढ़ा चुकी हूँ, इतने बार पढ़ा चुकी हूँ कि जिसकी कोई लिमिट नहीं है। अब तुम्हें ब्रेन का लेक्चर लगाना पड़ेगा और तुम्हें पता करना पड़ेगा कि थर्ड वेंट्रिकल का फ्लोर क्या है। थर्ड वेंट्रिकल का फ्लोर इज hypothalamus, पर वो थर्ड वेंट्रिकल क्या है बच्चों, ये तुम्हें पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। नहीं तो फिर वही कहानी फिर मैं शुरू करूंगी कि थर्ड वेंट्रिकल है, सेकंड फोर्थ थर्ड फोर्थ वेंट्रिकल है, ये फर्स्ट सेकंड लेटरल वेंट्रिकल है, वो मैं नहीं पढ़ा सकती, ठीक है। सो hypothalamus जो है इट इज द बाप, ठीक। इसके दो बच्चे हैं, ये दो बच्चे को कहते हैं हम Pituitary ग्लैंड, ठीक है। अब सौतेले क्यों थे समझ में आया ना, जो भैया उसी के टिश्यू से डेवलप हो रहा है वो कौन सा बच्चा होगा, सगा बच्चा। जो नेजोफेरेंजियल मेम्ब्रेन से डेवलप हो रहा होगा वो होगा सौतेला बच्चा। Anterior pituitary, posterior pituitary, anterior pituitary के अंदर दो फंक्शनल लोब्स होते हैं, एंटीरियर लोब, मिडिल लोब, क्योंकि डेवलपमेंट के दौरान जो मिडिल लोब होता है वो एंटीरियर लोब में जाके घुस जाता है, ठीक है। और पोस्टीरियर लोब को हम कहते हैं पोस्टीरियर Pituitary या न्यूरोहाइपोफाइसिस, जो hypothalamus से डेवलप होता है, ठीक है।
कि अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए, ठीक है, ध्यान से सुनो, अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए, एग्जाम में ये क्वेश्चन आ जाए सपोज दैट, और अगर आपसे ये पूछा जाए कि बताइए बताइए रैथकेस पाउच क्या होता है, तो आप क्या बोलोगे? ये क्वेश्चन आ सकता है। तो आपको वहां पे बताना पड़ेगा कि Rathke's pouch is nothing, it is the elevation of the nasopharyngeal membrane. ठीक है, लिखना नहीं है पर आपको पता होना चाहिए, जो कि बाद में जाकर pituitary बनाता है। What is the sella turcica? Sella turcica is the depression of sphenoid bone, जिसमें क्या होती है? Pituitary gland. या ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि बताइए कि आपकी pituitary ग्लैंड कहाँ होती है, तो आप बताओगे कि सेला टर्शिका में, मतलब डिप्रेशन ऑफ स्फीनॉइड बोन में होती है। आपसे ये भी सवाल पूछा जा सकता है मेरे लल्ला कि बताइए कि एंटीरियर pituitary किससे डेवलप होती है, तो नेजोफेरेंजियल मेम्ब्रेन से। फिर आपसे पूछा जा सकता है कि बताइए पोस्टीरियर pituitary किससे डेवलप होती है, तो आप क्या बताओगे? हाइपोथैलेमिक टिश्यू से। फिर आपसे पूछा जा सकता है कि बताइए कि pituitary में कितने लोब होते हैं, तो आप बताओगे दो, एंटीरियर एंड पोस्टीरियर। फंक्शनली कितने लोब होते हैं? तीन। और स्ट्रक्चरली कितने पार्ट होते हैं? दो। एडिनो हाइपोफाइसिस क्या है? एंटीरियर लोब। न्यूरो हाइपोफाइसिस क्या है? Posterior lobe. इतनी बात अभी तक आपको क्लियर हुई क्या? आओ बच्चों, अब हम लोग किसके बारे में बात करेंगे? Now we are going to talk about the some blood circulation into the pituitary. तो हमने ये समझ लिया कितने पार्ट हैं, हमने ये समझ लिया pituitary का डेवलपमेंट कैसा है, हमने ये समझ लिया pituitary की पोजीशन कैसी है। अब हम समझेंगे अब बच्चा लोग क्या कि pituitary में ब्लड सर्कुलेशन कैसा होता है। अब इसके लिए क्या करना पड़ेगा, मुझे थोड़ी सी कहानी को मिटाना पड़ेगा, है ना। तो मिटाऊंगी तब मैं फिर सारी चीजें लिख पाऊंगी। ये सब आप लोगों ने लिख लिया होगा। आ जाओ बच्चों, देखो मजा आएगा, बड़ा मजा आएगा। देखो जिस प्रकार से मैंने, देखो ये कंसेप्ट आप मत भूलना ना, सौतेला बेटा वाला, ये कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसको मत भूलना। बाप हमेशा सगे बेटे को प्यार करता, सौतेले बेटे को प्यार नहीं करता। सौतेला बेटा जो है, पर बाप जो है सौतेले बेटे को इतना घिस देगा कि लास्ट में जो मेडल है वो सौतेला बेटा ही लेके आएगा। ठीक है, आ जाओ बच्चों, देखते हैं थोड़ा सा। I need to make the broad infundibulum so that I can make easy and easy. ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। नाउ <clears throat> थोड़ा सा ये भी मैं ब्रॉड बना लूं, टिंग टिंग टिंग, थोड़ा सा hypothalamus ब्रॉड बना लेती हूँ ताकि मुझे थोड़ी सी जगह मिले। सफाई कर लूं थोड़ी सी, ऐसे करके ऐसे करके। चलो आ जाओ बच्चों, देखो ध्यान से। ये हो गया hypothalamus. ठीक, और बड़ा बनाऊं क्या यार, और बड़ा बना लेती हूँ hypothalamus. आइए ध्यान से देखिएगा सब लोग, क्योंकि वेरी इंपॉर्टेंट चीज बता रही हूं मैं।
ठीक है, इस लोब्स को भी हम थोड़ा बड़ा बना लें, बट let it be, ठीक है, अब जरूरत नहीं है। देखिए होता क्या है, ठीक है, मुझे थोड़ा सा इसमें डाउट लग रहा है, थोड़ा सा और इसको मैं बड़ा बनाऊंगी, ठीक है। नाउ ये है hypothalamus आपका, ठीक। अब हम क्या पढ़ रहे हैं, ब्लड सर्कुलेशन, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, मैं आपको समझाऊंगी कैसे कहानी होती है। सबसे पहले देखिए hypothalamus में, hypothalamus में होते हैं कुछ न्यूरॉन्स, ठीक है, ओके। hypothalamus में यहां पर होते हैं कुछ न्यूरॉन्स। ये क्या बनाया मैंने, न्यूरॉन का सेल बॉडी, डन हो गई। ये जो न्यूरॉन होते हैं, ध्यान से समझना, <clears throat> वो न्यूरॉन जो अपने केमिकल्स को साइनेप्टिक क्लेफ्ट में डिलीवर करें, मेरी बात को ध्यान से समझेंगे, वो न्यूरॉन जो अपने केमिकल्स को साइनेप्टिक क्लेफ्ट में रिलीज करें, उन्हें हम कहते हैं क्या, उन्हें हम कहते हैं न्यूरोट्रांसमीटर। पर वो न्यूरॉन जो अपने केमिकल को किसी स्पेसिफिक सेल में रिलीज करें, ना कि साइनेप्टिक क्लेफ्ट में या कहीं और रिलीज करें, उन्हें हम कहते हैं न्यूरोसेंसरी न्यूरॉन या न्यूरोसेंसरी सेल्स, ठीक है, डन हो गई। तो यहां पर होता ये है, ध्यान से समझना क्या बोल रही हूं मैं, यहां पर ये जो है ये कुछ केमिकल्स निकालते हैं, we are not going to talk called it neurotransmitter, क्योंकि साइनेप्टिक क्लेफ्ट में रिलीज नहीं हो रहा, ये कहीं और रिलीज हो रहा है, तो इसको हम हार्मोन कहेंगे। अब सब लोग मेरी बात को ध्यान से समझना, ठीक है, सब लोग मेरी बात को ध्यान से सुनेंगे तभी चीजें आपको समझ में आएंगी, ठीक है, ध्यान से देखना बच्चों। देखो भैया, hypothalamus भी एक पार्ट है, hypothalamus भी क्या है बच्चों, एक पार्ट है ना, बॉडी का एक पार्ट ही है, तो इसे भी ब्लड चाहिए, तो आर्टरी से ब्लड आ रहा है, ठीक है, आर्टरी से क्या हो रहा है, ब्लड आ रहा है, ठीक। अब आर्टरी जो है वो डिवाइड हो गई वेन आपकी कैपिलरीज में, ठीक है, आर्टरी किस में डिवाइड हो गई, कैपिलरीज में, ठीक है। अब हुआ ये, ध्यान से समझना, उसके बाद यहां पर ये क्या हो गए, ये वेन्स हो गए, ठीक, और ये हुआ। अब सब लोग मेरी बात को ध्यान से समझेंगे। देखो आर्टरी से hypothalamus में ब्लड आ रहा है, देखो ध्यान से, आर्टरी से hypothalamus में ब्लड आया आया, hypothalamus को ऑक्सीजन दे दिया गया, बदले में बदले में ऑक्सीजन दे दिया गया, बदले में hypothalamus से क्या ले लिया गया, कार्बन डाइऑक्साइड। थोड़ा सा बड़ा सी, मुझे थोड़ा सा ये बोटा बनाना पड़ेगा वेन को, ठीक, वेन थोड़ा मोटा बना लेती हूँ, ठीक, ये ओके, ठीक। तो ऑक्सीजन हमने किसको दे दिया? hypothalamus को दे दिया, और कार्बन डाइऑक्साइड हमने ले लिया, ठीक। अब ये जो न्यूरॉन्स पड़े हैं बच्चों, समझो बात को, ये जो न्यूरॉन्स पड़े हुए हैं, ये न्यूरॉन क्या निकालेंगे? ये न्यूरॉन बना लो सब जगह पूरे। ये न्यूरॉन क्या निकालेंगे बच्चों? ब्लैक कलर से बना रही हूँ ना, ये न्यूरॉन निकालेंगे केमिकल, ठीक है। ये न्यूरॉन निकाले बच्चों क्या? केमिकल्स, ठीक है। These neuron called as hormone, these, uh, chemical is known as hormone, ठीक है। और इस न्यूरॉन को हम कहते हैं न्यूरोसेंसरी सेल्स, न्यूरोसेंसरी सेल्स, ठीक है। क्या कहते हैं हम? न्यूरोसेंसरी सेल्स। इतनी बात क्लियर हो गई, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं है आपको? डन हो गई इतनी बात। क्या समझे? आर्टरी से ब्लड आया, ठीक है, आर्टरी से ब्लड आया, ऑक्सीजन हमने hypothalamus को दे दी है, डन हो गई। ऑक्सीजन हमने किसको दे दी? hypothalamus को दे दी। बदले में hypothalamus में क्या प्रेजेंट थे? बहुत सारे न्यूरॉन्स प्रेजेंट थे। ये न्यूरॉन हार्मोन्स निकाल रहे थे, that is why it is called as neurosecretory cells, यार नॉट सेंसरी, न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स। इन्हें हम कहते हैं न्यूरोसेंसरी, बोल रही थी मैं, इट इज न्यूरोसिक्रेटरी, भूल गई थी, न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स, ठीक है। ये क्या हो गए बच्चों? न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स, डन हो गई। So hypothalamus has so many cells which secrete some chemical. This chemical is known as hormones. Hormones जो निकालते हैं न्यूरॉन, उन्हें हम न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स कहते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड के साथ साथ <clears throat> इस वेन ने क्या ले लिया? हार्मोन भी ले लिया। समझ आ गई बात? अब देखो, अब यहां पर एक कंसेप्ट आपको और बिल्ड करना है। देखो ध्यान से देखना ना, <clears throat> मान लो ध्यान से देखो, ये आर्टरी है, ये आर्टरी है, ठीक, ओके, आर्टरी से ब्लड आ रहा है, ठीक, आर्टरी से ब्लड आ रहा है और कैपिलरी से, ये कैपिलरी है, ठीक है, ठीक, ध्यान से देखते जाना है ना, इंपॉर्टेंट चीज बता रही हूं। और ये वेन है, डन, समझना बात को। <clears throat> ये आर्टरी है, ये क्या है मेरे बच्चों? दिस इज द आर्टरी, ये आर्टरी है।
ये कोई टिश्यू है, सपोज दैट ये कोई टिश्यू है, ध्यान से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ये ऑलरेडी हम बहुत बार पढ़ चुके हैं। हमने टिश्यू को क्या दिया? ऑक्सीजन। बदले में टिश्यू से क्या लिया? बदले में टिश्यू से क्या लिया? कार्बन डाइऑक्साइड ले लिया। अब इस पूरे ब्लड में, इस पूरे ब्लड में क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड भरा हुआ है, डन। अब बच्चों ये जो ब्लड है अल्टीमेटली कहाँ जाता है बताओ? है, this is the right part of the heart, this is the left part of the heart. अब ये पूरा ब्लड जो है ये वेना कैवा के through right part of the heart जाएगा। ये नॉर्मल सर्कुलेशन है, डन हो गई, ये नॉर्मल सर्कुलेशन है। पर कहानी क्या है वो अब समझो। अगर ब्लड, अगर ब्लड हार्ट में जाने की बजाय, हार्ट में जाने की बजाय किसी और ऑर्गन में चला जाए, ये कोई ऑर्गन है सपोज दैट, ठीक, अगर ब्लड, इम्प्योर ब्लड या डीऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट में जाने की बजाय किसी और ऑर्गन में चला जाए तो हार्ट को इसने बाईपास कर दिया, देन उसके बाद यहां से कोई वेन निकले और फिर वो हार्ट में जाए, तो इस पूरे सिस्टम को, इस ये, तो इस पूरे सिस्टम को, ये वाले पूरे सिस्टम को, ये इस पूरे सिस्टम को हमने क्या कहा? इस पूरे सिस्टम को मैं कहती हूं पोर्टल सिस्टम, पोर्टल सिस्टम। <clears throat> समझ में आई बात? अगर आपका इम्प्योर ब्लड डायरेक्टली हार्ट में जा रहा है तो it is the normal circulation, कोई दिक्कत नहीं है, नॉर्मल सर्कुलेशन है, right part of the heart में चले गए। पर अगर आपका ब्लड पहले किसी और ऑर्गन में जाए, फिर उससे कोई वेन निकले और फिर वो हार्ट में जाए, तो मतलब आप इस ब्लड के थ्रू कुछ ऐसी चीज ला रहे थे जो इस ऑर्गन को चाहिए थी, वो ऑर्गन ने ले ली, बाद में फिर ब्लड को उसने हार्ट तक जाने दिया। ऐसे सिस्टम को हम कहते हैं पोर्टल सिस्टम, ठीक है। ह्यूमन बॉडी में ध्यान से समझना, ह्यूमन बॉडी में दो पोर्टल सिस्टम होते हैं, समझ में आ गई बात? या तो आप डायरेक्टली हार्ट में चले जाओ नॉर्मल सर्कुलेशन पर, अगर इस ब्लड में कोई ऐसी चीज है, सपोज दैट हार्मोन है, तो हार्मोन ऑर्गन को चाहिए ना ये वाले, तो पहले ऑर्गन को दो फिर ब्लड में हार्ट की ओर लेके जाओ। ह्यूमन बॉडी में ध्यान से समझो बच्चों, ह्यूमन बॉडी में दो प्रकार के पोर्टल सिस्टम होते हैं, ये हम पढ़ चुके हैं, पता कहाँ पर है, सर्कुलेशन में पढ़ा है मैंने, पोर्टल सिस्टम पढ़ा है, आप जाके लेक्चर लगा लो। ह्यूमन बॉडी में दो पोर्टल सिस्टम होते हैं, एक होता है हिपैटिक पोर्टल सिस्टम, एक होता है हिपैटिक पोर्टल सिस्टम और एक होता है hypophyseal portal system, hypophyseal portal system. एक होता है हेपेटिक पोर्टल सिस्टम और एक होता है हाइपोफेजियल पोर्टल सिस्टम। हमें जिस पोर्टल सिस्टम के बारे में बात करनी है वो है हाइपोफाइजियल पोर्टल सिस्टम। आइए देखते हैं। अब बच्चों इस वेन के अंदर, दिस इज द वेन ना, ये क्या हो गई आपकी वेन, ठीक, कौन सी वेन है बताती हूँ। इसके अंदर क्या भरा हुआ है बच्चों, हार्मोन, ठीक है। अब क्या होगा, अब ये वेन जो है, ये वेन जो है ये नीचे आएगी, ये वेन जो है बच्चों ये नीचे आएगी और ये पूरे एंटीरियर लोब में ऐसे ऐसे अपनी कैपिलरीज को फैला देगी, ठीक है, ये पूरा ऐसा, ठीक। और जितने भी हार्मोन हैं इसके पास, ध्यान से समझो, जितने भी हार्मोन हैं इसके पास, जितने भी हार्मोन हैं, ठीक, वो सारे हार्मोन एंटीरियर Pituitary को दे देगी। समझ गए, डन हो गया। अब इस वेन को जिसके पास हार्मोन था इसे जाना तो हार्ट में चाहिए था, पर यह हार्ट में नहीं गई, पहले ये आई एंटीरियर Pituitary के पास, ठीक है, किसके पास आई? एंटीरियर Pituitary के पास, और एंटीरियर Pituitary पर सारे हार्मोन्स रिलीज कर दिए। बाद में इससे जो वेन निकलेगी वो हार्ट की ओर जाएगी, पर पहले वो कहाँ आई? Pituitary की ओर। तो इस वेन का नाम कुछ होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? इस वेन का नाम है, इस वेन का नाम है hypophyseal portal vein, hypophyseal portal vein. Hypophyseal portal vein hypothalamus से निकलती है, hypothalamus से निकलती है और एंटीरियर Pituitary में आती है। तो ये कोई महान काम नहीं कर रही है, है ना, ये भले ही अपने हार्मोन एंटीरियर Pituitary को दे रही है बच्चों, पर ये याद रखना कि ये जो हार्मोन दे रही है इससे ये काम करवा करवाएगी, बहुत सारे काम, बहुत सारे काम करवाएगी, ठीक है। ये अपने हार्मोन्स hypothalamus से ले आके इसको देती है, कमांड देती, चल बेटा ये कर, चल बेटा ये कर, चल ये तुझे नहीं करना, चल ये तुझे करना है। आ रही बात समझ में? ये कमांड देते हैं कि तुम्हें ये करना है, तुम्हें ये नहीं करना है, ठीक है, आई बात समझ में, ठीक है। अब ये तो लाडला बेटा है, पीछे वाला तो अच्छा बच्चा है, ये तो anterior pituitary, anterior, anterior pituitary, ये तो एंटीरियर Pituitary है। पोस्टीरियर Pituitary के साथ क्या होगा? पोस्टीरियर Pituitary, पोस्टीरियर Pituitary को hypothalamus बोलेगा कोई बात नहीं, मैं तुम्हारा इंतजाम खुद ब खुद कर दूंगा, तुम टेंशन बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, ठीक है। अब क्या होता है, <clears throat> जो हार्मोन है अल्टीमेटली ये हार्मोन कहाँ बन रहे हैं बेटा? सेल बॉडी में ही तो बन रहे हैं। अल्टीमेटली ये सारे हार्मोन कहाँ बन रहे हैं? न्यूरॉन की सेल बॉडी में ही तो बन रहे हैं। तो ये हार्मोन जो है, ध्यान से समझना, यहाँ पे भी बनेंगे ये हार्मोन, किस कलर से बनाऊं? I need to pink colour से बनाती हूँ। अब ये वाले जो हार्मोन है, ये यहाँ पर ये न्यूरॉन बना दिया मैंने, ये सब हार्मोन बनाते जा रहे हैं, ठीक है। अब बेटा ध्यान से समझना, इसके एक्सॉन यहाँ आएंगे, ठीक है, इसके एक्सॉन यहाँ आए, ये देखो इसके एक्सॉन आ रहे हैं, ठीक है, ये आ गए एक्सॉन। समझो जो हार्मोन है अल्टीमेटली वो न्यूरॉन ही बना रहा है, that is what is known as neurosecretory cells, ठीक है। क्यों कह रहे हैं हार्मोन? क्योंकि ये साइनेप्टिक क्लेफ्ट में रिलीज नहीं हो रहा है। ये जो साइटॉन है ये अपने हार्मोन बनाते, बोलते बोलते बेटा तुम ब्लड से नहीं लाऊंगा, मैं तो खुद लेके आऊंगा तुम्हारे लिए, तुमको भूख लगी है ना, मैं तुम्हारे लिए हार्मोन खुद लेके आऊंगा। और उसमें भी, और उसमें भी पता है तुम्हें, उसमें भी ये ना, ये ना इसको देता नहीं कि तुम रख लो और तुम बाद में रिलीज करना, नहीं, ये अपने पास, ये जो, ये क्या है बेटा, this is the axon, this is the axon, और ये है ब्लैक वाला इज हार्मोन। ये हार्मोन लेकर आता है बच्चों, और ये, ये वाला जो लोब है, ठीक है, पार्स नर्वोसा, ये पार्स नर्वोसा को बोलता है तुम बस बैठे रहो, तुम बस बैठे रहो, ठीक है, तुम्हारी जो माँ है या पूरे जो घर वाले हैं उनको लगेगा कि तुम बहुत, क्योंकि भाई ऑब्वियसली जो सगा बेटा रहता है उसका तो अपन लोग छुपाते ही है ना, तो सबको लगेगा कि हार्मोन तुम सिक्रेट कर रहा है, पर एक्चुअली तुमने तो कोई काम ही नहीं किया, क्योंकि ये तो कोई हार्मोन बनाता ही नहीं है। जो हार्मोन बना रहे हैं वो तो ये जो है न्यूरॉन्स बना रहे हैं, और ये न्यूरॉन अपना हार्मोन वहां पे स्टोर करते रहते हैं समय आने पर, ठीक है, समय आने पर, समय आने पर होता क्या है, समय आने पर ये क्या करते हैं, बस इसको बोलते हैं कि हमारे पास न्यूरो, अ, हार्मोन है, तुम एक काम करो निकाल दो बाहर, ठीक है, और ये निकाल देंगे बाहर, सिर्फ इसका काम है निकालने के बाहर, और ये हार्मोन ब्लड वेसल्स में चला जाएगा। समझ आई बात? ठीक है। मगजमारी किसके साथ है, मगजमारी किसके साथ है बच्चों, ध्यान से देखो, मगजमारी है इसके साथ। तो क्या है, बाप ने ढकली तो ढकली, इसने कोई बहुत कमाल किया क्या? जीवन में कुछ बनाया नहीं, जीवन में कुछ बनाया नहीं तो तुम कमांड कैसे दोगे भैया? तुम किसी को रूल तभी कर सकते हो जब तुम खुद को तुमको कुछ आता हो, तुमको कुछ आता जाता तो है नहीं। ऊपर न्यूरॉन ने hypothalamus के तुम्हारे लिए बना दिए थे हार्मोन, और वहां पे जाके बेचारा स्टोर, तुम्हारी तो इतनी हिम्मत इतनी औकात भी नहीं थी कि तुम वहां पर अपने अंदर स्टोर करो और फिर समय आने पर निकालो। तुम तो उस न्यूरॉन के एक्सॉन के भरोसे बैठे हुए थे, तुम तो उस न्यूरॉन के एक्सॉन के भरोसे बैठे हुए थे कि जब आएगा तो ये तो कर ही रहा है, हमको बाप तो है हमारा, अपने का टेंशन है, ठीक है। और फिर समय आने पर ये बस बोलते कि हम भर दिए, तुम अब निकाल दो, ठीक। अब समझो इसके साथ क्या है, पूरे ब्लड के थ्रू आया, इसमें तो न्यूरॉन लेके आ रहे हैं टारगेट तक, इसमें ब्लड के थ्रू आया और एंटीरियर Pituitary में भर दिया। एंटीरियर Pituitary जो है ये अंत में जाकर हीरो जो है ना वो एंटीरियर Pituitary भी है। जितनी भी ग्लैंड्स है, थायराइड है, टेस्टीज है, ओवरी है, ठीक है, पीनियल है, कोई भी ग्लैंड जो है ना वो अल्टीमेटली एंटीरियर Pituitary से निकल रहे हार्मोन्स के द्वारा ही नियंत्रित होती है। तो एक्चुअली जो मास्टर है ना वो एंटीरियर Pituitary है। एक्चुअली जो मास्टर है वो एंटीरियर Pituitary है। अब ये एंटीरियर Pituitary जो है बाकी सारी ग्लैंड्स को दो प्रकार के सिग्नल या इंफॉर्मेशन या मैसेजेस दे सकता है। एक मैसेज ये है कि या तो तुम काम करो या तो तुम काम मत करो, या तो तुम अपना काम बंद कर दो। जब तुमने बहुत ज्यादा काम कर लिया है तो ज्यादा काम करने की जरूरत तो है नहीं तुम्हें, ठीक है। तो अगर तुम्हें बहुत ज्यादा काम नहीं करना है तो क्या होगा, और ज्यादा काम करना है तो क्या होगा। ये जो hypothalamus होता है, आखिरी बात कर ले, आखिरी मतलब अभी और है। देखो ये एंटीरियर Pituitary दो प्रकार के सिग्नल या इंफॉर्मेशन दूसरी ग्लैंड्स को भेजता है, ठीक है। एक है इनिबिटिंग सिग्नल, ठीक है, एक क्या है मेरे बच्चों इनिबिटिंग सिग्नल, ठीक है, और एक है आपका रिलीजिंग सिग्नल, ठीक है, एक है इनिबिटिंग सिग्नल और एक है रिलीजिंग सिग्नल। तो सारा काम ये तो कुछ हार्मोन ही निकालता, तो ये क्या दूसरों को नियंत्रित करेगा। ये याद रखना कि पोस्टीरियर Pituitary में कोई हार्मोन बनता नहीं है, कोई नहीं बनता, ठीक है, ये याद रखना पोस्टीरियर Pituitary का कोई एज सच वो नहीं है, मेन काम जो है, मेन रेगुलेशन है वो इसका है। अब समझो एंटीरियर Pituitary जो है, जिस के पास जो हार्मोन्स हैं, पोस्टीरियर Pituitary अपने से कोई हार्मोन नहीं निकालता, एंटीरियर Pituitary हार्मोन निकालती है जो ऊपर से आ रहे हैं। ये इसका हार्मोन एक्चुअली क्या है, न्यूरॉन ही निकाल रहे होते हैं, ठीक है, ये कोई हार्मोन नहीं निकालता, ये निकालता है। तो एंटीरियर Pituitary से दो प्रकार के सिग्नल जाते हैं दूसरी ग्लैंड को, releasing signal and inhibiting signal. कैसे, देखो ध्यान से। ये जो hypothalamus है, कितना सारा लिख दिया यार मैंने, है, ये जो hypothalamus है, ध्यान से देखेंगे बच्चों। अब हम देखेंगे hypothalamus क्या हार्मोन निकालता है और उसके क्या इफेक्ट होते हैं मेरे बच्चों। So let me continue. Hypothalamus जो होता है ये दो प्रकार के हार्मोन निकालता है, ध्यान से देखना है ना। hypothalamus दो प्रकार के हार्मोन निकालता है, एक होते हैं रिलीजिंग हार्मोन, ध्यान से समझे मेरी बात, एक होता है रिलीजिंग हार्मोन, ध्यान से बिल्कुल, एक होता है रिलीजिंग हार्मोन और एक होता है इनिबिटिंग हार्मोन। ध्यान से देखना कैसे एक्शन होता है, इनिबिटिंग हार्मोन, ठीक है, ओके। अब पोस्टीरियर Pituitary तो कोई हार्मोन बनाती है नहीं, ठीक है, वो जो hypothalamus उसको हार्मोन दे देता है, वही वो दिखाने के लिए, दुनिया को दिखाने के लिए कि जो है तो कत्ल मैंने किया है, एक्चुअली कत्ल hypothalamus ने किया है, पर वो ब्लेम कौन ले रहा है, ब्लेम ले रहा है आपका न्यूरोहाइपोफाइसिस, मतलब पोस्टीरियर Pituitary. तो यहाँ पर कहानी ये है कि पोस्टीरियर तो कुछ निकाल नहीं रहा है, वो यही जो दे दे रहा है वो निकाल देगा। अब पर ये जो दो कहानी है ये मेनली किसके लिए पता है, ये मेनली एंटीरियर Pituitary के लिए, ठीक है। अब ये रिलीजिंग हार्मोन जो है, ध्यान से समझते जाना, रिलीजिंग और इनिबिटिंग हार्मोन जो है ये करते क्या है वो देखिए, देखो ध्यान से।
रिलीजिंग जो हार्मोन होते हैं ये, अच्छा ये दोनों हार्मोन जो है, ये दोनों हार्मोन जाएंगे एंटीरियर Pituitary पे, ठीक है। कहाँ जाएंगे? एंटीरियर Pituitary में, दोनों हार्मोन एंटीरियर Pituitary में जाएंगे। डन, ठीक है, ये भी जाएगा एंटीरियर Pituitary में, एपी लिख दो इसको, दोनों हार्मोन एंटीरियर Pituitary में गए। अब अगर रिलीजिंग हार्मोन एंटीरियर hypothalamus से निकला और अगर वो एंटीरियर Pituitary में गया तो वो क्या करवाएगा, ठीक है, एंटीरियर Pituitary को ये देगा सिग्नल, ठीक है, give signal to release the hormone, ठीक है, टू रिलीज हार्मोन, ठीक है, ये क्या सिग्नल देगा कि हार्मोन रिलीज करो, ठीक है, डन हो गई इतनी बात। क्या करेगा? सिग्नल भेजेगा कि हार्मोन रिलीज करो। पर अगर यहाँ पर ये इनिबिटिंग हार्मोन एंटीरियर Pituitary के पास गया बच्चों, तो ये क्या सिग्नल देगा? Stop, stop release the hormone, ठीक है, स्टॉप रिलीजिंग हार्मोन, ऐसा लिख देते हैं, स्टॉप रिलीजिंग हार्मोन, ठीक है, ये क्या करेगा? हार्मोन को रिलीज करवाना बंद करवा देगा। डन हो गई, ठीक है, इतनी बात समझ में आई। देखो बच्चों, एंटीरियर Pituitary जो होता है ना, वो बहुत सारे हार्मोन निकालता है, समझ में आई बात। ये जो हार्मोन्स होते हैं, जो हाइपोथैलेमिक हार्मोन्स होते हैं, ठीक है, ये एंटीरियर Pituitary को ये बताते हैं, देखो काम एंटीरियर Pituitary का है, अब एंटीरियर Pituitary को ना ये क्या करते हैं पता है, ये कमांड देते हैं, ठीक है, ये, ये पूरे जो दोनों हार्मोन्स हैं सारे, ये क्या करते हैं, इसको कमांड देते हैं, तुझे ये करना है, ठीक है, ये क्या करते हैं, ये देते हैं कमांड कि तुझे ये करना है, तुझे ये करना है, ठीक। तो ये कमांड देगा hypothalamus एंटीरियर, क्योंकि बेटा क्या है, वो तो पगला है, ठीक है, ये तो क्या इसके साथ अच्छा व्यवहार तो करता नहीं है, तो ये बोलता है कि चल तू अब, अ, हार्मोन रिलीज कर, चल तू अब हार्मोन रिलीज मत कर। सो हाइपोथैलेमिक जो हार्मोन होते हैं उनका असर Pituitary पर होता है, टू एंटीरियर Pituitary पे होता है, टू रिलीज और इनहिबिट द हार्मोन. समझ में आ गई इतनी बात, इसमें कोई टेंशन तो नहीं ना। आगे बात करते हैं, सपोज दैट, ठीक है, एंटीरियर Pituitary जो है वो N number type of hormones निकालती है, बहुत सारे हार्मोन। बाद में चल के जब हम लोग Pituitary Gland के हार्मोन्स पढ़ेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि हीरो जिसे हमने, जिसे हमने दचराई की, जिसकी हमने कुचराई की, बाद में चल के यही हीरो बन जाएगा। समझ में आई बात? तो ये याद रखो कि जिनको जितने नाजों से पाला है वो कोई काम के नहीं रहेंगे, जिनको जितनी आपने परेशान किया वो उतना जाके हिट होंगे। आपको मैं बताऊं, बॉडी में जितने भी हार्मोन्स निकल रहे हैं Pituitary से, जो अलग-अलग टाइप की ग्लैंड्स को कंट्रोल करते हैं, वो मेनली एंटीरियर Pituitary से ही निकलते हैं। देखो अब ध्यान से समझना, मान लो सपोज दैट एंटीरियर Pituitary लिख रही हूँ यहाँ पे, मान लो एंटीरियर Pituitary, अभी मैं सबकी वो भी लेके आई हूँ आपके लिए स्लाइड्स। मान लो कि एंटीरियर Pituitary मेरे बच्चों क्या निकाल रही है, एंटीरियर Pituitary हार्मोन निकाल रही है कोई सा भी, जैसे मान लो वो निकाल रही है थायराइड स्टिम्युलेटिंग हार्मोन, ठीक है, thyroid, thyroid stimulating hormone, stimulating hormone, ठीक ठीक। अब स्टिम्युलेटिंग हार्मोन, स्टिम्युलेट का मतलब एक्टिवेट करना, तो एंटीरियर Pituitary अगर टीएसएच निकाल रही है, ठीक है, थायराइड स्टिम्युलेटिंग हार्मोन, तो ये किसको स्टिमुलेट करेगा? थायराइड ग्लैंड को स्टिमुलेट करेगा कि भैया थायरोक्सिन निकालो या नहीं निकालो, निकालो, ठीक है, नहीं निकालो, नहीं निकालो, ठीक। अब ये वर्ड आपको याद रखना है, जिस जगह पर भी स्टिम्युलेटिंग आए, जिस जगह पर भी ट्रॉपिन आए, ठीक है, जिस जगह पर भी ट्रॉपिन आए, ठीक है, जिस जगह पर ट्रॉपिन, ट्रॉपिन फिन नहीं, ठीक है, ट्रॉपिन आए, जिस जगह पर ट्रॉपिक आए, ठीक है, ये सारे हार्मोन कहाँ से निकल रहे हैं बच्चों? एंटीरियर Pituitary से, ठीक है। अब अगर एंटीरियर Pituitary टीएसएच निकाल रही है तो hypothalamus कौन सा हार्मोन निकालेगा, रिलीजिंग या इनहिबिटिंग? अगर एंटीरियर Pituitary मेरे बच्चों टीएसएच निकाल रहा है, ठीक है, अगर एंटीरियर Pituitary टीएसएच निकाल रही है तो hypothalamus कौन सा हार्मोन निकालेगा? ऑब्वियसली रिलीजिंग, तभी तो एंटीरियर Pituitary को कमांड मिला कि टीएसएच निकालो, ठीक है। तो अगर मैं देखूं, ध्यान से देखना है, तो यहाँ पर hypothalamus कौन सा हार्मोन निकालेगा? ध्यान से देखोगे मेरी बात, hypothalamus एक हार्मोन निकालेगा जिसे हम कहते हैं थायराइड स्टिमुलेटिंग रिलीजिंग हार्मोन, ठीक है। रिलीजिंग हार्मोन जो है ये कहाँ जाएगा? एंटीरियर Pituitary पर, और एंटीरियर Pituitary टीएसएच निकालने लगेगी। पर एक टाइम तक ही हमको टीएसएच की जरूरत होगी, ऐसा थोड़ी कि जीवन भर अनंतकालीन जो है तो भयंकर तरीके से निकलता रहेगा, ऐसा तो होगा नहीं। तो होगा क्या कि अब क्या होगा कि टीएसआईएच निकलेगा, थायराइड स्टिमुलेटिंग इनहिबिटिंग हार्मोन, और ये एंटीरियर Pituitary के पास अभी तो निकल रहा था तो प्लस लगा दिया, अब ये एंटीरियर Pituitary को ये मैसेज भेजेगा कि भैया ऐसा है कि थोड़ा संयम रखो जीवन पे और इसको निकालना थोड़ा सा कम करो। जैसे ये वाला सिग्नल गया, ये एंटीरियर Pituitary थायराइड जो आपका एंटीरियर Pituitary कौन सा हार्मोन निकालना बंद कर देगी, टीएसएच, और थायराइड ग्लैंड जो होगी वो थायरोक्सिन बनाना कम कर देगी, ये बंद कर देगी, वैसे बंद नहीं करेगी, कम करेगी। ये बात आपको क्लियर हो गई। So we have two types of hormone from the hypothalamus, releasing and inhibiting hormone. These hormone affect the pituitary, mainly anterior pituitary. If hypothalamus, uh, sends the releasing hormone to anterior pituitary, then anterior pituitary gets the signal to release the particular hormone. Then, uh, after certain time, when the level of hormone Of the anterior pituitary gets high or the level of hormone, uh, which is released by another gland and affected by or stimulated by the anterior pituitary, once the level is very high, then what will happen? Then the hypothalamus sends the signal to, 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 to anterior pituitary. Then this type of hormone is called as inhibiting hormone. Then the anterior pituitary stops the, uh, releasing, uh, release that particular hormone and, uh, जहाँ पर भी anterior pituitary के वाले हार्मोन जा रहे थे वो बंद हो जाएंगे and the particular gland will stop the sending, uh, hormones to the body parts. ठीक है, ये बात आपको क्लियर हो गई। So we have two types of hormone which affect the anterior pituitary. अब पोस्टीरियर pituitary के साथ क्या होता है कि जो न्यूरॉन्स होते हैं which is present into the hypothalamus which is known as neuro secretory cells, they secrete the hormone, but there is no formation of hormone into the posterior pituitary. All those hormone which, uh, formed by the neurons of the hypothalamus will send, uh, to the posterior pituitary through its own. ठीक है, ये अपने द्वारा ही भेजते हैं और even they don't release कि तुम जब मन करे तो निकाल लेना, even they store. समय आने पर वो ये बोलते हैं कि भैया तू निकाल ले, बस ये ले ले तू, बस। समझ में आ गई बात? इतनी बात आपको क्लियर हो गई कि वो खुद कोई हार्मोन नहीं बनाता। ठीक है, तो लगेगा कि ये तो दे, दे तो पोस्टीरियर pituitary रहा है, पर एक्चुअली वो पोस्टीरियर pituitary नहीं दे रही है, वो hypothalamus दे रहा है, पोस्टीरियर pituitary बस भेजने का काम कर रही है। यहाँ पर तो एंटीरियर pituitary हार्मोन्स बना रही है और उसे hypothalamus से सिग्नल मिल रहा है कि निकालूं या नहीं निकालूं। डन हो गई इतनी बात, डन हो गया, समझ में आ गया। सो आपने क्या क्या सीख लिया मेरे बच्चों? आपने सीख लिया pituitary ग्लैंड की पोजीशन क्या होती है। आपने क्या सीख लिया? आपने सीख लिया कि pituitary ग्लैंड के जो दो लोब्स हैं वो बनते कैसे हैं। आपने सीख लिया कि उसमें ब्लड सर्कुलेशन कैसे होता है। आपने सीख लिया कि hypothalamus किस तरीके से pituitary को कंट्रोल करता है। ठीक है, अब हम लोग एक एक करके हार्मोन्स पढ़ेंगे और मैं उसमें आपको ये बताऊंगी कि जो पर्टिकुलर हार्मोन है, ध्यान से समझना, उसमें मैं आपको ये बताऊंगी कि जो पर्टिकुलर हार्मोन है वो किस तरीके से hypothalamus से कंट्रोल होते हैं। हर हार्मोन के लिए कंट्रोल बताऊंगी, ठीक है, तो टेंशन नहीं लेना। आइए अब मैं आपको थोड़ा सा थ्योरी पढ़ा देती हूँ तो जिससे आपको अच्छा लगे। ये मैंने आपको शायद ये वाला डायग्राम बता दिया था, है ना? ओके, ये भी हो गया था शायद। ओके, सो pituitary ग्लैंड जो है ये आपने देख लिया कि किससे अटैच होती है, ठीक है, इन्फंडिबुलम से अटैच होती है, कि hypothalamus से pituitary अटैच होगी through the infundibulum. Sella turcica sphenoid bone में होती है। एक्टोडर्मल pituitary का ओरिजिन है। एनाटॉमिकली दो भाग है, एडिनो हाइपोफाइसिस, न्यूरो हाइपोफाइसिस। ये हो गया, ये स्फिनॉइड बोन बता दिया आपको, ये भी बता दिया कि कैसे डेवलप होती है। नाउ Infundibulum and pars nervosa, ठीक है, infundibulum and pars nervosa is called as neurohypophysis, ठीक है। हम लोग पोस्टीरियर Pituitary को न्यूरोहाइपोफाइसिस कह देते हैं, पर एक्चुअली आपको अटैचमेंट भी लेना पड़ेगा, ठीक है। सो इसको हम क्या कहते हैं, न्यूरोहाइपोफाइसिस, ठीक है। न्यूरोहाइपोफाइसिस में सिर्फ एक लोब होता है, जबकि अगर मैं एडिनोहाइपोफाइसिस की बात करूं, मतलब एंटीरियर Pituitary विद इनफंडिबुलम, तो इसके अंदर दो लोब्स होते हैं, which is the pars distalis and pars intermedia. आई बात समझ में? Pars distalis and pars intermedia, ठीक है। इंटरमीडिया मैंने आपको बताया था कि लोब्स जो होते हैं वो एक में आ जाते हैं, पहले तीन थे, फिर बाद में दो एक दो जो होते हैं वो इंटीरियर में आ जाते हैं, ठीक है। जो इंटरमीडिया वाला होता है वो इंटीरियर के अंदर घुस जाता है, ठीक है। Now listen to me, this is the hypothalamus, look at the diagram, ठीक। This is the pituitary stalk और इनफंडिबुलम भी इसको हम कह सकते हैं। This is the posterior pituitary, this is the anterior pituitary, जिसमें आपको अलग अलग पार्ट दिखाए गए हैं, पार्स इंटरमीडिया, पार्स डिस्टैलिस, ट्यूबरलिस का आपको वर्क नहीं पढ़ना है, ठीक है। वैसे ट्यूबरलिस भी एक पार्ट है। आइए नाउ मेरे बच्चों, यहाँ पर आप क्या देख रहे हो? यहाँ पर आप देख पाओगे क्या, दैट ब्लड सर्कुलेशन, किस प्रकार से ब्लड सर्कुलेशन होता है। Now listen to me very carefully what I am saying. देखो ये कौन सा Pituitary है, this is the pars nervosa, ठीक है। ये पीछे वाली Pituitary है, ये आगे वाली Pituitary है, ठीक है। नॉर्मली हम उधर आगे बनाते हैं, पर यहाँ पर ये पीछे वाली Pituitary है, ये आगे वाली Pituitary है। Now listen to me very carefully what I am saying. यहाँ पर देखो न्यूरॉन प्रेजेंट है, which is called as neurosecretory cells, look at this, ठीक है। ये न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स प्रेजेंट है। अब सबसे पहले जो मैंने आपको पढ़ाया उसमें मैं आपको बताऊंगी कि एडिनोहाइपोफाइसिस में कैसे सर्कुलेशन होता है। लुक एट द डायग्राम, ऐसे ही मैंने भी बनाया था। और फिर मैं आपको बताऊंगी कि पोस्टीरियर Pituitary में कैसे होता है। ये जस्ट जस्ट अ रिविजन, ओके। अब मान लो कि इन न्यूरोसिक्रेटरी सेल ने कुछ निकाला, ठीक है, कोई हार्मोन निकाला, तो एडिनोहाइपोफाइसिस में के लिए कैसे एक्शन होगा वो देखिए। न्यूरोसिक्रेटरी सेल ने अपने हार्मोन्स निकाले और वो किसको दे देंगे बच्चों, वो दे देंगे अपना सिक्रीशन किसको, वो दे देंगे अपना सिक्रीशन हाइपोफेजियल पोर्टल वेन को। Listen to me very carefully what I am saying कि आर्टीरियल जो ब्लड होता है, देखो ये आपका ग्लैंड है, ऑब्वियसली इसको काम करने के लिए ऑक्सीजन चाहिए कि नहीं चाहिए? अगर ऑक्सीजन नहीं चाहिए होता तो बॉडी में जीवित थोड़ी रहती, ठीक है। तो ये है आर्टीरियल ब्लड, ब्लड इधर से एंट्री ले रहा है, ठीक है। और आपको पता है कि कोई भी चीज़ अगर हमको एक्सचेंज करनी है, लेनी है, देनी है, तो we can't exchange those things from the vein और आर्टरी। बच्चों हम हमेशा कैसे एक्सचेंज करते हैं चीज़ों को? कैपिलरी के माध्यम से, क्योंकि कैपिलरीज जो होती हैं ये सिंगल सेल्ड होती हैं। आ गई बात समझ में? कैपिलरी क्या होती है मेरे बच्चों? सिंगल सेल्ड होती है। समझ गए इतनी बच-, बात मेरी बच्चों? अब ध्यान से देखना, आर्टीरियल ब्लड अंदर घुसा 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 घुसा, इसने पूरा ऑक्सीजन दे दिया, ठीक है, किसके माध्यम से, कैपिलरी के माध्यम से। अब, अब ब्लड कैसा हो गया है, वेनस हो गया है, मतलब ऑक्सीजन तो ले लिया आपने। अब वेनस ब्लड रिटर्न आ रहा है, हार्ट की ओर जाना है। पर जब वेनस ब्लड, ध्यान से समझना, अब ये वेनस ब्लड डायरेक्टली हार्ट में नहीं जाएगा, ठीक है भाई। hypothalamus को आपने ऑक्सीजन दे दी, बदले में उससे कार्बन डाइऑक्साइड ले लिया और भी कुछ लिया, वो बताती हूँ। अब कायदे से तो इसे हार्ट में चले जाना, पर ये हार्ट में नहीं जाएगा, पढ़ा है ना, ये पोर्टल करेगा। क्या करेगा कि जब blood, venous blood directly heart में जाने की बजाय किसी और पार्ट में चले जाए, तो अभी पढ़ाया क्या कहते हैं उसको, पोर्टल वेन्स, ठीक है, या पोर्टल सिस्टम। तो यहाँ पे जाना इसको चाहिए था कहाँ पे, हार्ट में, पर ये जा नहीं रहा है। ये कहाँ जा रहा है, ये Pituitary Gland में जा रहा है। कौन से पार्ट में जा रहा है, एंटीरियर Pituitary में, ठीक है। तो यहाँ पर जो न्यूरॉन्स है उन्होंने क्या निकाला, न्यूरॉन्स ने निकाला हॉर्मोन्स, ठीक है। न्यूरॉन ने क्या निकाला मेरे बच्चों, हार्मोन निकाला। और जहाँ पर जहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड वो ले रहा था, कैपिलरी बेड कार्बन डाइऑक्साइड ले रही थी hypothalamus की, साथ ही साथ वो क्या ले ली बच्चों, हार्मोन ले ली। अब इस हार्मोन की जरूरत किसको है मेरे बच्चों, एडिनो हाइपोफाइसिस को है। तो ये पूरे ब्लड के माध्यम से जब ब्लड आ रहा है, वेनस ब्लड है, देखो नीला नीला बनाया है, ठीक है, ये वेनस ब्लड है, पर ये वेन हार्ट में नहीं जाएगी, तो इस वेन का नाम हम नॉर्मल वेन नहीं रख सकते, पोर्टल वेन नाम है, क्योंकि ये हाइपोफाइसिस से होते हुए गुजर रही है। हाइपोफाइसिस मतलब कि hypothalamus इन्फंडिबुलम से होते हुए गुजर रही है, तो इसे हम हाइपोफेजियल पोर्टल वेन कहेंगे। हाइपोफेजियल पोर्टल वेन जो है वो आएगी एंटीरियर Pituitary में, एंटीरियर Pituitary में सारा हार्मोन दे देगी, और उसके बाद ये इस एंटीरियर Pituitary से निकलेगी एक vein which is called as pituitary वाली वेन, और पूरा वेनस ब्लड फिर ड्रेन आउट किया जाएगा हार्ट की ओर, ठीक है। ये समझ में आया आपको? तो इस तरीके से एंटीरियर Pituitary में सर्कुलेशन होता है। But if you see the secretion of hormone from hypothalamus to posterior pituitary, यहाँ पर कैसा होता है कि देखो ये सेल बॉडीज है, सेल बॉडी अपना सेल बॉडी ही हार्मोन बना रही है, ठीक है। हार्मोन जो है अगर न्यूरॉन क्लेफ्ट में ही कोई चीज़ रिलीज करता है तो तो वो न्यूरोट्रांसमीटर है, पर अगर क्लेफ्ट में रिलीज नहीं हो रहा है और किसी और जगह रिलीज हो रहा है तो फिर वो न्यूरोट्रांसमीटर नहीं है, तो न्यूरॉन हार्मोन भी बना सकते हैं। अब ये हार्मोन जो न्यूरॉन्स बना रहे हैं ये कोई ब्लड ब्लड में नहीं जा रहे पोस्टीरियर Pituitary में, ये इनके इतने लंबे लंबे एक्सॉन्स है, लुक एट दिस। और ये एक्सॉन क्या करेंगे, ये एक्सॉन, ये एक्सॉन, ये एक्सॉन पोस्टीरियर Pituitary में हार्मोन लेके बैठे रहेंगे, बैठे रहेंगे। यहाँ पर भी आर्टीरियल ब्लड सर्कुलेशन होगा, यहाँ पे वेनस ब्लड, दोनों जगह की वेन्स एक मिलकर फिर एक जगह हार्ट की ओर जाएंगी। यहाँ पर क्या है, एक्सॉन बैठे रहेंगे, बैठे रहेंगे, समय आने पर वो ये अपना हार्मोन यहाँ वो भेज देंगे, ये ये निकाल देंगे और फिर बोलेंगे बेटा बस तुम एक काम करो कि तुम बाहर निकाल दो। समझ में आई बात? ये समझ में आया कि यहाँ पर एक्सॉन के थ्रू आ रहा है आपका हार्मोन और यहाँ पे ब्लड के थ्रू आ रहा है हार्मोन। डन, सर्कुलेशन क्लियर हो गया मेरे बच्चों को, डन है ना? चलिए आइए, अब यहाँ पर लिखा हुआ है कि hypothalamus की पोजीशन क्या है। Hypothalamus is the basal part of the diencephalon. If अगर आपको याद होगा, याद होगा वो दिन जब मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक, ये है आपका डायनसेफेलॉन, सपोज दैट। तो इस पार्ट को हम क्या कहते हैं, ये पीछे वाले पार्ट को हम लोगों ने क्या कहा, ठीक, अरे यार इस पीछे वाले पार्ट को हम क्या कह रहे थे बच्चों, hypothalamus, hypothalamus, ठीक है। और ये वाला पार्ट क्या था, थैलेमस, ठीक है, ये भी थैलेमस, ठीक। और ये वाला मैंने आपको क्या बताया था, एपिथैलेमस। ये पूरे स्ट्रक्चर को कलेक्टिवली हम क्या कहते हैं, डायनसेफेलॉन, ठीक। तो डायनसेफेलॉन का सबसे नीचे वाला जो हिस्सा होता है उसको हम कहते हैं hypothalamus, ठीक है। Hypothalamus regulate the wide spectrum of the body function, मैं पढ़ाऊंगी कैसे करता है। It contain several group of neurosecretory cells, look at this, ठीक है। इनके पास बहुत सारे न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स होते हैं जो कि क्या प्रोड्यूस करते हैं, हार्मोन्स, ठीक है। Hormone regulate synthesis and secretion of pituitary hormones, ठीक है। Look at this, this is posterior, posterior lobe, anterior lobe, tuberalis. आपको पढ़ना नहीं है इसलिए मैं ज़्यादा उस पर फोकस करवा रही करवा नहीं रही हूँ, ठीक है। आइए आगे बात करते हैं, ठीक। देखो ध्यान से, एंटीरियर Pituitary में न्यूरॉन्स यहीं पर अपना सिक्रीशन दे रहे हैं और ब्लड के माध्यम से आ रहे हैं, यहाँ पे पूरे एक्सॉन पोस्टीरियर तक आ रहे हैं, ठीक है। Now however the hormone produced by the hypothalamus are of two type, releasing and inhibiting hormone. For example, hypothalamic hormone called as gonadotropin releasing hormone stimulate the pituitary synthesis of uh, release of gonadotrophins. ठीक है, देखो क्या होता है, जो एंटीरियर Pituitary होती है वो एन नंबर, मैंने तो तुम्हें एक थायराइड का एग्जांपल बता दिया है, पर यहाँ पे गोनेडोट्रोफिन्स का लिया हुआ है। Pituitary gland जो होती है वो जी एन गोनेडोट्रोफिन हार्मोन निकालती है। गोनेडोट्रोफिन हार्मोन जो होते हैं वो टेस्टिस एंड ओवरी पे एक्ट करते हैं ताकि टेस्टिस टेस्टोस्टेरोन बना सके और ओवरी ईस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन ये सब बना सके, ठीक है। अब अगर गोनेडोट्रोफिन निकालना है एंटीरियर Pituitary से तो hypothalamus को क्या निकालना पड़ेगा मेरे बच्चों, hypothalamus को हार्मोन निकालना पड़ेगा रिलीजिंग हार्मोन। समझ में आई बात? hypothalamus को कौन सा हार्मोन निकालना पड़ेगा, रिलीजिंग हार्मोन, ठीक है। और एक टाइम के बाद जब उसे बंद करना है तो hypothalamus कौन सा हार्मोन निकालेगा, इनिबिटिंग। तो गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन से गोनेडोट्रोफिन्स निकलेंगे Pituitary से, गोनेडोट्रोपिन इनिबिटिंग हार्मोन से गोनेडोट्रोपिन स्टॉप हो जाएंगे Pituitary से, ठीक है। आइए बच्चों देखो ये क्या है, ये क्या है, कुछ नहीं है, आओ। On the other hand, somatostatin from the hypothalamus inhibit the release of growth hormone from pituitary. ठीक है, ये इसके बारे में मैं अभी आपको पूरा पढ़ाऊंगी। These hormone originating in the hypothalamic neurons pass through the axon and released from the nerve endings. ये पढ़ लिया हम लोगों ने, न्यूरॉन के थ्रू आ रहा है। आइए आइए अब देखते हैं।
ओके ओके, हार्मोन्स जो होते हैं वो Pituitary Gland के ग्लैंड में, एंटीरियर Pituitary में किसके थ्रू आते हैं? Through the portal circulatory system, ठीक है, और एंटीरियर Pituitary को रेगुलेट करते हैं। Posterior pituitary under the direct neural regulation of the hypothalamus बच्चों, ठीक है, समझ में आ गई बात? ये सारे इमेजेस वही हैं, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, एक ही टाइप की इमेजेस लगी हुई हैं, ठीक है। आइए, ये क्लियर हो गया, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं। तो अगर आप ये वाला डायग्राम देख रहे हो तो यहाँ पे एडीएच को एग्जाम्पल माना हुआ है, ठीक है। ADH, anti diuretic hormone, anti diuretic hormone जो है वो किडनी के ट्यूब्यूल से पानी का एब्जॉर्प्शन कराता है। बेसिकली क्या होता है कि जब हम बहुत बार सूसू चले जाते हैं तो पानी का लॉस हो जाएगा, अगर हम इतने बार सूसू गए तो पानी का तो लॉस हो जाएगा, पानी तो ख़त्म हो जाएगा। तो क्या करें बच्चों हम लोग, बोलो बताओ क्या करें? तो करना ये है, करना ये है कि आपका आ, ये जो hypothalamus होता है ये क्या निकालता है, ADH releasing hormone. ADH releasing hormone जो होते हैं वो क्या करते हैं कि जाता है अपना Pituitary के पास, ठीक है। अब होता क्या है, ध्यान समझना, होता क्या है यहाँ पर एडीएच रिलीजिंग हार्मोन नहीं निकलेगा। पूछो क्यों? क्योंकि एडीएच जो होता है ना वो एंटीरियर Pituitary का ही नहीं हार्मोन है, वो तो कहाँ से निकलता है, पोस्टीरियर Pituitary से। और अगर आपको कहानी याद होगी पोस्टीरियर Pituitary की, तो पोस्टीरियर Pituitary में मैंने आपको क्या पढ़ाया कि पोस्टीरियर Pituitary तो कोई हार्मोन बनाता ही नहीं, वो तो वही हार्मोन निकाल रहा है जो तो उसे hypothalamus दे रहा है, तो उसने तो कुछ बनाया नहीं, तो रिलीजिंग और इनिबिटिंग का कॉन्सेप्ट तो भैया पोस्टीरियर Pituitary के लिए है ही नहीं, ठीक है। तो एडीएच कौन बना रहा है, hypothalamus. न्यूरॉन्स के थ्रू एडीएच आएगा किसके पास, पोस्टीरियर Pituitary के पास। पोस्टीरियर Pituitary समय आने पर जब बहुत बार पानी का लॉस होने लगेगा बॉडी से, तब बस न्यूरॉन बोलेगा ले बेटा तू तो फेंक दे बाहर, ठीक है। अब बस पोस्टीरियर Pituitary एडीएच को बाहर फेंकने लगेगी, एडीएच आपकी किडनी ट्यूब्यूल में जाकर पानी का एब्जॉर्प्शन करेगा। तो यहाँ पर वो एडीएच का एक्शन बता रहा है। समझ आ गई इतनी बात, कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं। सो, आज हमने बहुत सारी चीज़ें सीखी। आज हमने पोजीशन सीख लिया Pituitary का, hypothalamus का पोजीशन सीख लिया, कौन से हार्मोन किस टाइप के हार्मोन hypothalamus निकालता है और कैसे Pituitary को रेगुलेट करता है और Pituitary में किस प्रकार के ब्लड सर्कुलेशन होते हैं, ये कहानी मैंने आज आपको समझाई। क्योंकि लेक्चर बहुत बड़ा नहीं हो जाए इसलिए मैं हार्मोन्स इस क्लास में नहीं ले रही हूँ, नेक्स्ट क्लास में मैं आपको हार्मोन पढ़ाऊंगी, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये कहानी आपको समझ में आ गई होगी। मेरे लेक्चर्स अगर आपको ढूंढने में प्रॉब्लम होती है बच्चों तो you can visit the website of Magnet Brains. Magnet Brains की वेबसाइट जब आप करेंगे तो top courses, explore top courses में आपको दिखेगा class 11th। Class 11 जब आप उस पर क्लिक करोगे तो इसमें जो जो भी टीचर्स class 11th पढ़ाते हैं वो सारे ओपन हो जाएंगे उनकी विंडोज़। आप मेरे चेहरे पे क्लिक करना तो आपको एक लिस्ट खुलकर आएगी, वो लिस्ट है ये। इस लिस्ट में आपको ये पता चलेगा कि कौन सा जो वीडियो है वो कितने मिनट का है, ठीक है। और ये इस लेक्चर के बाद कौन सा लेक्चर है, इस लेक्चर के बाद जैसे कि मान लो रेस्पिरेटरी सिस्टम है ना, तो रेस्पिरेटरी सिस्टम के बाद इंट्रोडक्शन देने के बाद stages of respiration, types of respiration, anaerobic respiration, respiratory organ, ये सब पढ़ाया है मैंने।
आप बिल्कुल स-, अ, मतलब सीरीज वाइज लेक्चर हैं, आप देख सकते हो। जब आप इस पर वॉच नाउ करोगे तो फर्स्ट नंबर से लेक्चर खुल जाएगा और आप, मैं ऐसे पढ़, पढ़ाती हुई आपको दिख जाऊंगी। अगर आपको नेक्स्ट वीडियो देखना है इसके जस्ट बाद का, तो आप नेक्स्ट वीडियो करते जाओगे, आपकी चीज़ें खुलती जाएंगी, आप देखते जाना। नहीं देखना है तो आप, अ, अपने पसंद का भी कोई भी लेक्चर वहाँ से वेबसाइट से उठाकर देख सकते हो, ठीक है। सो बच्चों, this is all about the pituitary gland, its position, its circulation, everything. I hope कि जो कहानी मैंने आपको समझाई वो अच्छे से आपको समझ में आई। See you in the next class. तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए, अपना ध्यान रखिए। Thank you so much and bye bye.